बिग ब्रेकिंग माइक्रोसॉफ्ट सर्वर डाउन से दुनिया भर में हड़कंप। बैंक विमान, कंप्यूटर सब पर असर। भारत और अमेरिका सहित दुनिया भर के कई देशों में विमान सेवाएँ ठप हो गई हैं। माइक्रोसॉफ्ट के सर्वर में दिक्कतों की वजह से उड़ान सेवाएँ प्रभावित हुई हैं। कई कंपनियों के विमान उड़ान नहीं भर पा रहे हैं। भारत में दिल्ली, मुंबई और बेंगलुरु एयरपोर्ट पर फ्लाइट्स तय समय से देरी से चल रही हैं। भारत सरकार ने इन तकनीकी दिक्कतों के बाद माइक्रोसॉफ्ट से संपर्क किया है। कई देशों की सरकारों ने इमरजेंसी बैठक बुलाई है। स्पाइसजेट, इंडिगो और अकासा एयरलाइंस ने भी इसी तरह की तकनीकी समस्या का हवाला दिया है। इंडिगो और स्पाइसजेट जैसी एयरलाइंस का कहना है कि सर्वर में दिक्कत की वजह से सेवाएँ ठप हैं। एयरपोर्ट पर चेक इन और चेक आउट सिस्टम ठप हो गए हैं। बुकिंग सेवा भी प्रभावित हुई है। सिर्फ विमान सेवाएँ ही नहीं बल्कि कई देशों में बैंकिंग सेवाओं से लेकर टिकट बुकिंग और स्टॉक एक्सचेंज पर भी असर पड़ा है। सरकार ने इस तकनीकी खराबी पर संज्ञान लिया है। सरकारी सूत्रों के हवाले से खबर है कि माइक्रोसॉफ्ट आउटेज का संज्ञान लिया गया है। इस बारे में इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय जल्द ही एडवाइजरी जारी करेगा। पूर्व केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने बताया कि माइक्रोसॉफ्ट 365 का लाखों भारतीय इस्तेमाल करते हैं। इससे तकनीकी खामी से बड़े पैमाने पर कई कंपनियों का कामकाज प्रभावित होता है। मुझे उम्मीद है कि माइक्रोसॉफ्ट जल्द ही सेवाओं को बहाल करेगा। Bharat, Australia, Germany, America, Britain सहित दुनिया भर के कई देश माइक्रोसॉफ्ट के सर्वर में दिक्कतों की वजह से प्रभावित हुए हैं। इसके चलते अधिकांश विमान कंपनियों, बैंक, स्टॉक एक्सचेंज, विदेशी रेल सेवाएँ और मीडिया हाउस का कामकाज ठप पड़ गया है। भारत सहित पूरे विश्व में पेमेंट सिस्टम्स भी प्रभावित हुए हैं।
Online. It is certainly something that is uh, of great concern because uh, number one, Microsoft. Uh,
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें, इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।